అందరిని తీసుకుపోతాను.
और क्या हाल है। तो फाइनली बुमराह की वापसी तो हो गई और बुमराह ने आते ही अपने पहले ओवर पे दो विकेट ले लिए। अगर बारिश नहीं होती तो शायद इंडिया मैच जीत जाती। क्या इंडिया मैच जीत गई? कैसे? तो यार वेस्ट इंडीज़ के सीरीज़ के बाद जितने सवाल हमें नहीं मिले थे उतने सवाल एक मैच में मिल गए। तो यार सबसे पहला सवाल आता है अर्शदीप के ऊपर। आज के मैच में एक साल के बाद खेल रहे दो बॉलर्स थे, उसके बावजूद अर्शदीप सबसे महंगे गए। और तो और आज के मैच में शिवम दुबे 126 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से गेंद फेंक रहे थे और सामने हमारे अर्शदीप सिर्फ 129 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से एवरेज बॉल फेंक रहे थे। तो यार ये है क्या हमारे मेन बॉलर? मुझे तो लगता है अर्शदीप अब बॉलिंग करना ही भूल गए हैं। डेथ ओवर्स में बैट्समैन तो बैट्समैन, अब बॉलर्स भी इनको पेल के चल दे रहे हैं। पूरे मैच का प्लस पॉइंट था बुमराह की वापसी। बुमराह ने जब पहली गेंद डाली और पहली गेंद पर ही चौका लगा तब थोड़ा मन में आया कि कहीं बुमराह को वापसी करने में टाइम ना लग जाए, लेकिन ठीक अगली गेंद में उन्होंने सामने वाली टीम के कैप्टन को बोल्ड मार दिया। तब अंदर जाके लगा कि हाँ यार ये फॉर्म बरकरार रहेगा और हमें इतने टाइम के बाद बुमराह का आइकॉनिक सेलिब्रेशन भी देखने को मिला। उम्मीद है ये फॉर्म आगे जाकर बरकरार रहेगा। बुमराह की वापसी में खुद आईसीसी ने एक पोस्ट डाला है जिसमें लिखा है lord of swing, the return of the king. Bumrah अगर वर्ल्ड कप तक रहते हैं तो इंडियन टीम की स्क्वाड अलग नजर आती है। सिराज, शामी और बुमराह के साथ इंडियन टीम बिल्कुल 100% तैयार नजर आती है। अब तो ये भी सुनने में आ रहा है कि केएल राहुल एशिया कप तक 100% फिट हो जाएंगे। अब देखने वाली बात यह है कि राहुल द्रविड़ क्या अपनी बेस्ट 11 उतारते हैं कि फिर भी एक्सपेरिमेंट करते रहेंगे। चाहे जो भी हो, हमें तो मैच देखने में आना चाहिए मजा। अब हर किसी को इंतजार है इंडिया और पाकिस्तान के मैच का। उम्मीद है इंडिया अपना बेस्ट 11 उतारेगी और पाकिस्तान को हराएगी। तो यार वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं अगली वीडियो में।